Hi everyone, welcome to Current Crunch. तो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का लेक्चर। यूनिट फोर्थ का जो हमारा फर्स्ट चैप्टर है आज हम वो कंप्लीट करेंगे। POVERTY हमारा हो गया, इस वीडियो में हम unemployment डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो अगर आपने अभी तक मेरे वीडियोस नहीं देखे तो आपको क्या करना होगा, मेरी चैनल पे अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है, आपको स्पेशलाइजेशन की प्लेलिस्ट अलग मिल जाएगी जहाँ पे हमारे तीन यूनिट्स ऑलरेडी कंप्लीट हो गए हैं। एंड सेकेंडली आपको GK with special reference to JK उसकी एक प्लेलिस्ट मिलेगी जहाँ पे मैं करंटली इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा रही हूँ, ठीक है। अगर आपको मेरे वीडियोस का पीडीएफ चाहिए उसके लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना होगा। टेलीग्राम ग्रुप की जो लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इस पे मैं रेगुलरली वीडियोस लाती हूँ आपके, अ, jkssb course के, एंड टेलीग्राम में इसका पीडीएफ, टेस्ट सीरीज वगैरह सब अपलोड होता है। रिसेंटली मैंने mcq का वीडियो भी अपलोड किया है अपनी चैनल पे, आप वो भी देख सकते हैं। In case, uh, you like these lectures तो do like, share and subscribe to this channel. और आप चाहें तो आप मुझे सुपर थैंक्स भी भेज सकते हैं जो आपको नीचे कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। तो this is me Qurat Malik, engineer, research scholar in sociology, qualified NET sociology, six plus years of experience in teaching, and I have already taught at online platforms like Study IQ and Unacademy, जहाँ से आप मेरी प्रोफाइल देख सकते हैं, ठीक है। तो विदाउट वेस्टिंग मच टाइम हम स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो। ये सारा हमारा कंप्लीट हो गया है POVERTY का, ठीक है। तो आज हम देखेंगे unemployment, ये भी हो गया था। ये आपकी स्कीम्स हैं POVERTY की, ये plans, this is and now unemployment. देखो unemployment पहले हम डिफाइन करते हैं, unemployment होता क्या है। बेसिकली ये वो वाली स्टेट है unemployment जहाँ पे एक इंडिविजुअल जॉब ढूँढने की कोशिश कर रहा है बट ही इज अनसक्सेसफुल, ठीक है। कितने सारे ऐसे इंडिविजुअल्स हैं, जब हम उनका सबका परसेंटेज कैलकुलेट करते हैं तो उसको हम बोलते हैं unemployment रेट, ठीक है। आप सारे जॉब ढूँढने की कोशिश कर रहे हो पर जॉब नहीं मिल रही है, दैट मीन्स आप किसमें फॉल करोगे, किस कैटेगरी में, अनएम्प्लॉयड कैटेगरी में, और उसका परसेंटेज हम निकालते हैं unemployment रेट के नाम से। अब इसमें हमें कुछ कॉजेज वगैरह देखेंगे unemployment के, टाइप्स देखेंगे एंड कुछ स्कीम्स देखनी है हमें इंपॉर्टेंट, एंड जे एंड के का डेटा और आपके इंडिया का डेटा unemployment का, ठीक है। तो जो भी डेटा मेरे वीडियोस में प्रेजेंट है वो मैंने गवर्नमेंट वेबसाइट से लिया है, तो वो आपके लिए मोस्ट ऑथेंटिक डेटा रहेगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। ये unemployment क्लियर हो गया आपको होता क्या है। तो अगर आपको unemployment रेट निकालनी है वो आप कैसे निकालते हो? Unemployment रेट आप देखते हो कितने ऐसे लोग हैं अनएम्प्लॉयड पीपल। अब अनएम्प्लॉयड पीपल यू नो जो जॉब ढूँढने की कोशिश कर रहे हैं पर उनको जॉब नहीं मिल रही है काफ़ी सारी रीजंस की वजह से जो हमें यहाँ पे देखने हैं। डिवाइडेड बाय जो आपका नेशन का लेबर फोर्स है।
तो जितने लोग जॉब ढूंढते हैं उसको आपको डिवाइड करना है लेबर फोर्स से, टोटल पॉपुलेशन से डिवाइड नहीं करना है, क्योंकि टोटल पॉपुलेशन में आपके कौन आते हैं, छोटे बच्चे भी आते हैं, आपके बेबीज भी आ गए, टॉडलर्स भी आपके टोटल पॉपुलेशन में आते हैं, ठीक है। तो जो आपके स्टूडेंट्स होते हैं स्कूल गोइंग वो भी आपके इसमें आते हैं, आपके जो ओल्ड होते हैं, अब आपके जो एल्डरली सिटीजन्स होते हैं वो भी टोटल पॉपुलेशन में आएंगे। इसीलिए अनएम्प्लॉयमेंट रेट करने, अ, कैलकुलेट करने के लिए हम टोटल पॉपुलेशन नहीं लेते हैं, हम नेशन का लेबर फोर्स लेते हैं। लेबर फोर्स वो वाला फोर्स है जो उस कैटेगरी में फॉल करता है जो केपेबल है एम्प्लॉयमेंट सीक करने के लिए, ठीक है। उस, अ, अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयड लोग जितने भी हैं जिनको जॉब्स नहीं मिल रही हैं उनको आप डिवाइड करोगे लेबर फोर्स से, तो वो आपको देगा आपकी कंट्री का अनएम्प्लॉयमेंट रेट, जो हम आगे डेटा में देखेंगे करंटली इंडिया का कितना है, लास्ट ईयर कितना था और करंटली जे एंड के का कितना है। तो जो अनएम्प्लॉयमेंट है ये एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक क्राइटेरियन है, क्योंकि ये आपको क्या बताता है, ये आपको बताता है पहली हेल्थ ऑफ इकोनॉमी क्या चल रही है, कि लोगों के पास जॉब्स हैं कि नहीं, ठीक है। ये आपको इनकेपेबिलिटी दिखाता है हेल्थी एजुकेटेड की भी और विलिंग इंडिविजुअल की भी टू गेन अ लाइवलीहुड, क्योंकि ऐसे भी लोग होंगे ना मतलब जो नहीं एफर्ट लगा रहे होंगे जॉब के लिए जितनी उनको लगानी चाहिए, तो कितना आपका जो फोर्स है वो कितना प्रोडक्टिव है आपको वो भी पता चलेगा, प्रोडक्टिव फोर्स के बारे में, प्रोडक्टिव पॉपुलेशन, प्रोडक्टिव यूथ के बारे में भी, ठीक है। एंड आपको हेल्थ ऑफ इकोनॉमी भी पता चलेगी। देखो जो भी हमारी प्रोडक्टिव फोर्स है ना, प्रोडक्टिव एज में जो आता है, मान लो आप 18 से हम रखते हैं उसको 59 तक, ठीक है, तो जो इस कैटेगरी में फॉल करता है उसको एक नाम दिया गया है डेमोग्राफिक डिविडेंड। इंडिया का जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है वो काफ़ी हाई है और काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। आने वाले टाइम में इस डेमोग्राफिक डिविडेंड को सही से यूटिलाइज करना होगा इंडिया को, तो ही हमारी इकोनॉमी जो है वो काफ़ी ज़्यादा ग्रो करेगी, ठीक है। तो ये आपके डायरेक्टली इसका पार्ट नहीं है, but then you should know, क्योंकि you never know exam में आपको कहाँ से कौन सा क्वेश्चन आ जाए, तो I don't want कि आपका कोई भी एरिया जो है वो रह जाए, ठीक है। तो डेमोग्राफिक डिविडेंड जो है आपका, इसमें आपकी ये तो आ जाती है, वो काफ़ी ज़्यादा, अ, इस एज ग्रुप में आपके लोग आ जाते हैं, बच्चे आते हैं, तो उन बच्चे एंड बड़े, उनको हम डेमोग्राफिक डिविडेंड बोलते हैं। लेकिन क्या वो कितना प्रोडक्टिव है वो आपके लिए मैटर करता है। तो आपको टैप करना होगा इनका पोटेंशियल, उसके लिए आपको इकोनॉमी को वैसा ही बनाना होगा कि इन सब डेमोग्राफिक डिविडेंड को आप यूटिलाइज कर पाओ, ठीक है। अब वापस चलते हैं टॉपिक की तरफ। अनएम्प्लॉयड से हमें, अनएम्प्लॉयमेंट से हमें यही पता चलेगा कि एक तो हमारी हेल्थ ऑफ द इकोनॉमी कैसी जा रही है, ठीक है, एंड then आपका जो, अ, लोग हैं, इंडिविजुअल्स हैं, उनकी कैपेबिलिटी, उनकी विलिंगनेस टू वर्क, उस पर भी हमें थोड़ा ध्यान, हमारा थोड़ा ध्यान पड़ जाता है जब हम अनएम्प्लॉयमेंट रेट देखते हैं। People unable to work for various reason such as retirement, disability, pursuing higher education etcetera are excluded from this, ठीक है। मैंने आपको पहले कहा क्योंकि हम टोटल पॉपुलेशन नहीं लेते, हम सिर्फ अपने नेशन का लेबर फोर्स लेते हैं इसमें, ठीक है।
जितनी ज़्यादा कंट्री की unemployment रेट होगी उतना ज़्यादा जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो लेस प्रोडक्टिव होगी। ये सीधी सी बात है। देखो मैंने आपको पहले भी विशियस सर्कल ऑफ poverty में क्या पढ़ाया, जब डिमांड कम होगी चीज़ों की तो प्रोडक्शन कम होगी, प्रोडक्शन जब कम होगी तो आपकी इकोनॉमी क्या होगी, इकोनॉमी कम चलेगी, इकोनॉमी वीक होगी, ठीक है। तो वो जब प्रोडक्शन कम होगी, इकोनॉमी वीक होगी, जॉब्स क्रिएट नहीं होंगी, जॉब्स क्रिएशन काफ़ी कम होंगी। तो ये क्या, ये सारी चीज़ें जो हैं वो एक दूसरे से रिलेटेड हैं, ठीक है। इन सारी चीज़ों को साथ में चलना पड़ता है आपकी ओवरऑल इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए। अब यहाँ पे थोड़ा ये देख लो, ये आपको चीज़ें देखने में सिंपल लगेंगी, लेकिन अगर एग्जाम में आपको इनमें स्लाइड में से कोई क्वेश्चन आ जाए तो बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं। अब आप ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रही हूँ। एक मीगर unemployment रेट अगर होगी, दैट मीन्स unemployment रेट कम है, ठीक। वो हमें और क्या बताता है, unemployment रेट कम है मतलब एम्प्लॉयमेंट अच्छी खासी चल रही है, लोगों को बहुत जॉब्स मिल रही हैं। अगर आपकी unemployment रेट जो है अच्छी खासी है, बहुत हाई है, दैट मीन्स unemployment, अगर आपकी एम्प्लॉयमेंट रेट बहुत ज़्यादा है मतलब unemployment काफ़ी कम होगी, सीधी सी बात है। वो हमें इशारा करता है टुवर्ड्स एन ओवर हीटिंग इकोनॉमी, कि आपकी unemployment रेट अनयूजुअली हाई हो गई है और जो unemployment रेट है वो बहुत कम है। इसको बैलेंस में चलना है, unemployment इतनी भी लो नहीं होनी चाहिए क्योंकि वो आपको बताएगा कि आपकी इकोनॉमी ओवरहीट हो रही है। ओवरहीट होना क्या होता है इकोनॉमी का, जिससे आपको पता चलता है कि इकोनॉमी आपकी बढ़ रही है लेकिन अनसस्टेनेबल रेट पे बढ़ रही है, दैट मीन्स उसके बढ़ने में कुछ गड़बड़ है, ठीक है। वो गड़बड़ क्या है, उससे आपको दो चीज़ें पता चलती हैं। पहला कि महंगाई बहुत ज़्यादा है, ठीक है। जब गड़बड़ रेट में इकोनॉमी बढ़ेगी तो महंगाई ज़्यादा हो जाएगी, इन्फ्लेशन हाई, मैं आपको समझाऊंगी एग्जाम्पल के साथ। एंड unemployment रेट जो है वो बिलो द रेट होगी जितनी नॉर्मल होनी चाहिए, ठीक है। ये दो चीज़ें हैं, ये मेन साइंस है ओवरहीटिंग इकोनॉमी के। जब ये दो चीज़ें हो रही होंगी, आपकी अनयूजुअली हाई रेट हो जाएगी इकोनॉमी की एंड अनयूजुअली लो हो जाएगी unemployment रेट, मतलब एम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा जनरेट हो रही होगी, तो आपकी इकोनॉमी ओवरहीट हो जाती है, ठीक है। तो अब ये आपके unemployment के रिलेटेड कॉन्सेप्ट है, इसलिए मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया और आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ। देखो होता क्या है, अब आप बोलोगे इकोनॉमी के बढ़ने से क्या होगा, ठीक है। पहले मैं ये क्लियर कर देती हूँ एक बार। अब आप बोलोगे इससे क्या होगा, अगर इकोनॉमी के हाई बढ़ने से, ज़्यादा बढ़ने से क्या होगा। इकोनॉमी का बढ़ना आप बोल सकते हो पैसा बहुत ज़्यादा है मार्केट में, lots of money in the market. जब मनी ज़्यादा है तो मतलब प्रोडक्शन ज़्यादा होगी। अब लोगों के पास पैसा ज़्यादा है तो डिमांड बढ़ रही है चीज़ों की, डिमांड बढ़ रही है, प्रोडक्शन बढ़ रही है एंड आपकी एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगी। जो इंसान एक कंपनी चलाता था उसके पास इतना पैसा है और इतनी डिमांड है, अब वो पाँच कंपनियाँ रन कर रहा है, five companies, that means employment बढ़ेगी, ठीक है। लेकिन इस सब चीज़ों के साथ महँगाई भी बढ़ रही है, आपका इन्फ्लेशन। अब आप बोलोगे कैसे? जब किसी चीज़ की डिमांड ज़्यादा हो जाती है तो मार्केट में एक इन्फ्लेशन रेट भी हाई होती है। इसको आप लोकल लेवल पे एक छोटे दुकानदार की एग्जांपल लेके समझो, फिर उसी को आप अप्लाई करो पूरी इकॉनमी के लिए। आप किसी शॉप पे कुछ खरीदने जाओगे एंड उस शॉपकीपर को पता है कि ये वाला आइटम जो है बहुत ज़्यादा बिक रहा है, अगर मैं ये आइटम थाउजेंड की जगह टू थाउजेंड में भी बेचूँगा लोग फिर भी खरीदेंगे, क्योंकि इस एक तो लोगों के पास पैसा इतना है एंड सेकेंडली इस आइटम की डिमांड इतनी है, ठीक है। तो दोनों चीज़ें ज़्यादा हैं, डिमांड ज़्यादा है और लोगों के पास पैसा भी ज़्यादा है, तो वो उस चीज़ को ज़्यादा महँगा बेचने की कोशिश करेगा। नॉर्मल हम अपनी डेली लाइफ में देखते हैं कि जो चीज़ ज़्यादा बिक रही होती है उसको फिर दुकानदार महँगा भी बेचता है क्योंकि आप वो खरीदोगे। इस चीज़ को आप पूरी इकॉनमी में यूज़ करो। लोगों के पास पैसा भी है, वो चीज़ों को डिमांड ज़्यादा कर रहे हैं, तो कंपनी वाले प्रोडक्शन बढ़ा रहे हैं, लेकिन साथ साथ में वो प्राइसेस भी बढ़ाएँगे क्योंकि उनको पता है लोगों के पास पैसा तो है, वो खरीदेंगे तो है ही सही, चाहे मैं कितना भी महँगा बेचूं, ठीक है। तो उससे आपकी इन्फ्लेशन बढ़ रही है, लेकिन साथ साथ में आप बहुत एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट कर रहे हो। जैसे मैंने कहा जो इंसान एक कंपनी रन कर रहा था अब वो पाँच कंपनियाँ रन कर सकता है। तो इस सब चीज़ को हम बोलते हैं over heating economy. Over heating economy किससे आपके रिलेटेड हुई? एक तो आपकी इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा हो रही है, ठीक है, प्रोडक्शन इतनी हो रही है कंपनी में कि आपकी इकोनॉमी में कि इन्फ्लेशन बढ़ गई, साथ में प्रोडक्शन इतनी हो रही है कि unemployment जो है वो रेट काफ़ी गिर गई है, एंड साथ में एक अनफेवरेबल कंडीशंस भी हुई कि एम्प्लॉयज़ को अब ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, एक्स्ट्रा काम करना पड़ता है, ठीक है, क्योंकि कंपनी जितना ज़्यादा प्रोडक्शन अपना बढ़ाएगी वो अपने एम्प्लॉयज़ को उतना ज़्यादा काम करने के लिए कहेगी, सीधी सी बात है, ठीक है। तो अगर एग्जाम में अब ऐसा कोई क्वेश्चन आता है इसमें थोड़ा कंसेप्चुअल, क्योंकि इकोनॉमी में क्या होता है डायरेक्ट क्वेश्चन तो आप सॉल्व कर लेते हो, थोड़ा बहुत अगर कंसेप्चुअल आया तो इंसान कंफ्यूज हो जाता है वहाँ पे। ऐसा क्वेश्चन आया अगर कि हमारी जो unemployment रेट है वो बहुत कम है, तो क्या आपकी इकोनॉमी के लिए वो कितना बेहतर है, ठीक है। अगर वहाँ पे कहीं ऐसा वर्ड अनसस्टेनेबल हुआ या अनफेवरेबल सिचुएशन आ जाती है तो आपको पता होना चाहिए ओवर हीटिंग इकोनॉमी के कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है। या अगर इन्होंने इसमें इन्फ्लेशन का भी पॉइंट डाल दिया तो अब आपको पता है इकोनॉमी जितनी हेल्थी होगी ग्रो करेगी, और अगर अनसस्टेनेबली ग्रो कर रही है तो आपका इन्फ्लेशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये इसकी कंसेप्चुअल रिलेटेड चीज़ें थी जो एग्जाम में आपके काम आ सकती हैं। इस चीज़ को विलियम फिलिप्स ने कर्व में रिप्रेजेंट किया था और कहा था इन्फ्लेशन और unemployment का एक स्टेबल एंड इनवर्स रिलेशनशिप है। इनवर्स मतलब जब आपका इन्फ्लेशन यहाँ से बढ़ेगा तो आपकी जो unemployment रेट है यहाँ से बहुत कम हो रही है, ठीक है। तो ये ऐसा कुछ ग्राफ रिप्रेजेंट होता है। तो ये, ये आपका unemployment है जो गिरने के बाद एक स्टेबली कम लेवल पे चल रहा है, एंड ये आपका इन्फ्लेशन है जो यहाँ से एक स्टेबल रेट पे बढ़ रहा है, बढ़े जा रहा है, ठीक है। तो ये किसने रिप्रेजेंट किया था, किस ग्राफ में रिप्रेजेंट किया था? Phillips curve. तो फिलिप्स कर्व क्या आपको बताता है? Relationship between inflation and your unemployment.
अब आगे देखते हैं। अब देखो unemployment जो है ये हमारा टॉपिक था सिलेबस का। अब unemployment से रिलेटेड जो जो चीज़ें आती हैं वो आपके लिए पढ़ना ज़रूरी है। अब unemployment को हम दो कैटेगरीज में कर सकते हैं, आपका वॉलंटरी और इनवॉलंटरी। वॉलंटरी हुआ आप अपनी मर्जी से फिलहाल अनएम्प्लॉयड हो, हो सकता है आप कोई और नई जॉब ढूंढ रहे हो, इस वजह से आपकी बाय चॉइस आप अनएम्प्लॉयड हो, ठीक है, तो वो वॉलंटरी हुआ। इनवॉलंटरी हुआ आपको जॉब से निकाल दिया, आपको फायर कर दिया गया, ठीक है, ये भी एक रीजन हो सकता है। या आपकी आपकी कंपनी जैसे काफ़ी ये करती है, बड़े नंबर्स में ले ऑफ करती है, बीच में प्रोडक्शन कम चल रही है तो वो क्या करते हैं, एम्प्लॉयज़ को निकाल देते हैं। जैसे लास्ट ईयर न्यूज़ में आया था ऑटोमोबाइल कंपनीज में काफ़ी ले ऑफ्स हुए थे, या आपका बायजूस, उन्हें भी काफ़ी ले ऑफ किए थे लास्ट टाइम पे क्योंकि कंपनी सही से नहीं चल रही थी, ठीक। अब हम टाइप्स ऑफ unemployment देखते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है टाइप्स ऑफ unemployment आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से। आपको सीधे एक सिनेरियो दिया हो सकता है कि कोई इंसान इस वजह से अनएम्प्लॉयड रह गया, बोलो वो कौन सा टाइप है, ठीक है। क्योंकि लास्ट मैं आपका पेपर देख रही थी तो 2016 के 15 में जब एग्जाम हुआ था तो तब उन्होंने ऐसे सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन पूछे थे unemployment से ही, चाहे वो रिलेटेड नहीं थे आगे आपके universal declaration of human right के आर्टिकल्स, तो वहाँ पे मैंने आपको वो आर्टिकल्स पढ़ाए हैं थर्टी, वो ध्यान से देखना, तो उन पे क्वेश्चंस बनाए थे, सिचुएशन दी थी और बोला था वहाँ पे कौन सा आर्टिकल यूज होता है। तो ये सारी चीज़ें जो आपको अच्छे से रिवाइज करनी है। साइक्लिकल unemployment होता है जब आपका डाउन टर्न होगा in aggregate demand, that means demand ही कम होगी। जब डिमांड कम होगी तो ऑब्वियसली आपकी प्रोडक्शन कम होगी, प्रोडक्शन कम होगी तो एम्प्लॉयमेंट कम होगी। इसको हम डिमांड डेफिसिट, जनरल unemployment और कीनीजियन unemployment भी बोलते हैं। तो ये टर्म याद रखना, कीनीजियन। कीनीजियन हम किसको बोलते हैं? साइक्लिकल unemployment को। जब कंपनीज एक्सपीरियंस करती हैं रिडक्शन इन डिमांड, वो अपनी प्रोडक्शन कम करती हैं and workers are laid off, ठीक है। तो रिसेशन जो हुआ था 2008 का 2010 के बीच में, वो यही साइक्लिकल unemployment जो थी उस रिसेशन से वही वाली unemployment हुई थी। तो जो cyclical unemployment is normally short run phenomena and are subject to trade cycle. तो जैसे आपका ट्रेड साइकिल अप या डाउन होता है, अकॉर्डिंगली आपका ये जो unemployment का नंबर है साइक्लिकल unemployment का, ये भी अप डाउन हो जाता है। स्ट्रक्चरल unemployment हुआ, अब आपके स्ट्रक्चर में ही कोई प्रॉब्लम है, आपके इकोनॉमिक प्रोडक्शन में प्रॉब्लम है, आपकी पॉलिसीज में प्रॉब्लम है, ठीक है, या टेक्नोलॉजिकली आप एडवांस नहीं हो, टेक्नोलॉजिकल एडवांस में प्रॉब्लम्स है, इन चीज़ों की वजह से जो unemployment जनरेट होती है उसको स्ट्रक्चरल unemployment बोलते हैं। तो वो रिलेटेड होती है आपके मार्केट कंडीशन से ही, फाइन, इसीलिए वो लॉन्ग टर्म होती है, उनको करेक्ट करने में काफ़ी टाइम लगता है। अब टेक्नोलॉजिकल भी क्या होता है, अगर एक जो कंपनी है वो खुद को टेक्नोलॉजिकली एडवांस करे, ठीक है, लेकिन अब वहाँ पे जो एम्प्लॉयज़ हैं वो उतने ज़्यादा एडवांस अभी नहीं है, तो वो क्या करेगी, उन एम्प्लॉयज़ को रिप्लेस कर देगी नए एम्प्लॉयज़ से, जो क्या करेंगे, जो उनके काम आएंगे, ठीक है। तो ऐसी टाइप की अगर unemployment आप देख रहे हो वो स्ट्रक्चरल unemployment होगी। तो यहाँ पे एग्जाम्पल भी लिखी है, as old industries have decline, new industries have emerged such as high tech manufacture, IT companies वगैरह, इंटरनेट बेस्ड कंपनीज, और इसके लिए आपको डिफरेंट स्किल सेट चाहिए जो प्रीवियस मैन्युफैक्चरिंग जॉब्स के लिए ज़रूरत नहीं होता था। तो इस वजह से unemployment हो सकती है, उसको हम स्ट्रक्चरल unemployment कहते हैं, और ये लॉन्ग टर्म होती है। क्लासिकल unemployment होती है कि मुझे काम नहीं करना है क्योंकि जो वेजेस हैं आप मुझे कम दे रहे हो तो मुझे ज़्यादा वेजेस दे दो। तो अगर वो आ, जो आपका ये लेबर है वो डिमांड करेगा बहुत हाई वेजेस, तो हर कोई तो उसको प्रोवाइड नहीं करेगा ना, उस वजह से उसको जॉब नहीं मिलेगी। और जो उस चीज़ की वजह से आपकी unemployment जनरेट होती है उसको बोलते हैं क्लासिकल unemployment. इसको रियल वेज unemployment भी बोला जाता है। सीजनल unemployment, अब यहाँ देखो कश्मीर में क्या होता है विंटर्स में, स्नोफॉल होती है, ठीक है। तो आपके जो स्की रिजॉर्ट्स हैं या स्नोफॉल रिलेटेड जो भी, अ, जैसे जिनका टूरिज्म बेस्ड सारा काम चलता है, टूरिज्म बेस्ड, वो अपनी शॉप्स जाते हैं पहलगाम गुलमर्ग वहाँ पे लगाते हैं, क्योंकि उनको पता है वहाँ टूरिस्ट बहुत आएंगे तो उनका वो सीज़न निकल जाएगा। अब अगर बर्फ़ ही नहीं हुई, स्नोफॉल बहुत कम हुआ या हुआ ही नहीं, उस साल टूरिस्ट का फुटफॉल भी बहुत कम रहेगा। तो ये सीजनल unemployment हुई जो सीजन के चेंज की वजह से या किसी रीजन, ऐसे रीजन की वजह से जनरेट हो जाए, ठीक है। तो ये किस केसेस में आती है, जब कुछ इंडस्ट्रीज प्रोड्यूस करती हैं या डिस्ट्रीब्यूट करती हैं अपने products only certain times of the year. जैसे मैंने आपको टूरिज्म वाला बोला, वो जो काम करते हैं टूरिज्म वाले, उनके कुछ सीजन होते हैं। कश्मीर में जिस जिस सीजन में अच्छा टूरिज्म चलता है उस सीजन में उनका काम होगा, अगर टूरिस्ट नहीं आएंगे तो काम नहीं चलेगा, उस टाइम पे वो unemployment जनरेट होगी उनके लिए, उनको सीजनल unemployment बोलते हैं। ये एग्रीकल्चर में भी होता है, आप किसी एक पर्टिकुलर क्रॉप के प्रोड्यूस उसमें काम करते हो, किसी एक पर्टिकुलर क्रॉप वहाँ पे उसकी खेती बाड़ी करते हो, एंड वो आपको एक सीजन में करना होता है, ठीक है। वो सीजन जब खत्म हो जाता है तो आपके पास कोई काम नहीं रहता है, उसको हम सीजनल unemployment बोलते हैं। और इस सीजनल unemployment को टैकल करने के लिए एमजी नरेगा स्कीम लाई थी, जब आपको हंड्रेड डेज ये दिया था एम्प्लॉयमेंट, जब आपका सीजन नहीं चल रहा, जब आप सीजनल unemployment में थे उस टाइम पे आपको हंड्रेड डेज की एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड की जाएगी, ये हमने इस एक्ट में देखा था। फ्रिक्शनल unemployment, फ्रिक्शनल unemployment होती है जब अभी करंटली वो अनएम्प्लॉयड है and they are in the process of finding another one, दूसरी जॉब ढूंढ रहे हैं, ठीक है। तो this also suggest that zero unemployment is impossible at any time, at any any one time. तो क्या जीरो unemployment कभी हो सकती है? नहीं, क्योंकि फ्रिक्शनल unemployment है, कभी कोई ना कोई अपनी कंपनी से रिजाइन करता ही है और कोई ना कोई ऐसा होगा ही जो इन द प्रोसेस होगा दूसरी जॉब ढूंढने के लिए। इसीलिए हमें जीरो unemployment कभी नहीं मिलेगी, एटलीस्ट वो लोग तो मिलेंगे ही जो कोई नई जॉब ढूंढ रहे हैं। और इस टाइप ऑफ unemployment को हम क्या कहते हैं, फ्रिक्शनल unemployment. वॉलंटरी unemployment मैंने आपको बताया, choose not to work at the current equilibrium wage rate, मेरी मर्जी है मैं इस चीज़ पे काम नहीं करूंगा, ठीक है। तो ये यूजुअली और ऐसे बंदे क्यों हो जाते हैं कि मुझे करना ही नहीं है काम अपनी मर्जी से, क्योंकि या तो उनको बहुत ज़्यादा गवर्नमेंट के थ्रू ये मिल रहे होते हैं, कुछ वेलफेयर बेनिफिट्स मिल रहे होते हैं, वो स्कीम्स अवेल कर रहे होते हैं तो उनका गुजारा निकल रहा होता है, या high rates of income tax की इनकम टैक्स इतना लगता है, उसको लगता है अगर मैं पाँच हज़ार कमाऊंगा उसमें चार हज़ार में टैक्स भर रहा हूँ तो मुझे फ़ायदा क्या है मेहनत करने का। तो ये टाइप ऑफ रीजंस हो सकते हैं आपके वॉलंटरी unemployment के। डिस्गाइज unemployment क्या होती है, मैं आपको एग्जांपल से बताती हूँ। लोग फॉर एग्जांपल एक किसी फील्ड में काम कर रहे हैं, वहाँ पे आ, टेन पीपल काम कर रहे हैं, ठीक है, एंड आपकी प्रोडक्टिविटी फॉर एग्जांपल एक्स कुछ है आपकी प्रोडक्टिविटी उस खेत में काम करने, उस फील्ड में काम करने की। अगर इन टेन लोगों की जगह वहां पे फाइव लोग भी काम करें तो भी आपकी प्रोडक्टिविटी एक्स ही होगी, मतलब प्रोडक्टिविटी में कोई चेंज नहीं आएगा। तो जहाँ पांच लोग जरूरत है वहां फालतू में दस लोग काम कर रहे हैं, तो जो पांच लोग उन दस में से जो पांच हैं उनकी डिस्गाइज unemployment चल रही है क्योंकि उनके काम से कोई प्रोडक्टिविटी नहीं आती है, ठीक है। तो more people are doing work than actually required, इसको हम बोलते हैं डिस्गाइज unemployment. और ये रिलेटेड है यूजुअली इंडिया में आपके ओवर क्राउडिंग इन एग्रीकल्चर से, इसलिए मैंने एग्जाम्पल भी यही वाली एग्रीकल्चर वाली ही दी, ठीक है। सारे लगे पड़े एक फील्ड में जहाँ पे काम दो बंदों का है वहां पे दस बंदे काम करें, तो जो आठ उसमें से हैं उनको लग रहा है वो भी कर रहे हैं, बट एक्चुअली वो डिस्गाइज unemployment के अंडर आते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाता है आपका जीरो मार्जिनल प्रोडक्टिविटी होती है, ठीक। एजुकेटेड unemployment ये किस वजह से होती है कि जितना मैं पढ़ा लिखा हूँ उस हिसाब की मुझे जॉब नहीं मिल रही है क्योंकि क्वालिफिकेशन उनकी जॉब से मैच नहीं करते, ठीक है। तो उस वजह से जो unemployment आ जाती है वो एजुकेटेड unemployment होती है। या शॉर्टफॉल इन एजुकेशन सिस्टम की वजह से, मास आउटपुट की वजह से, preference for white collar jobs की वजह से, या लैक ऑफ एम्प्लॉयबल स्किल्स की वजह से, ये मेन रीजंस हैं इस अनएम्प्लॉयड, unemployment के among the educated youths in India, ठीक है। तो आपका एजुकेशन सिस्टम ही वैसा नहीं है जो आपको यहाँ की जॉब्स के लिए ट्रेन करे। मास आउटपुट है कि इतने ज़्यादा बच्चे हर साल जो है इंजीनियरिंग करते हैं, उसमें इतनी सैचुरेशन है, तो फिर कहाँ कितने इंजीनियर्स को आप किस जगह जो है वो अपॉइंट करोगे, ये प्रॉब्लम है। वाइट कॉलर जॉब्स, मुझे I S के एस ही बनना है, जब तक नहीं बनूंगा तब तक मैं बैठा रहूंगा, इस वजह से भी हो जाती है। लैक ऑफ एम्प्लॉयबल स्किल्स की उनके पास वो स्किल्स ही नहीं है जो आप उनको जॉब दे पाओ, तो ये सारे रीजंस होते हैं एजुकेटेड unemployment के। टेक्नोलॉजिकल unemployment हुआ आपका, it is a result of certain changes in techniques of production which not warrant much labour. For example, जहाँ पे अब दस लोग काम करते थे वहां पे अब क्या हुआ, मैकेनाइजेशन हो गई, उन्होंने मशीन लेके आए, वो उस मशीन को रन करने के लिए अब एक ही इंसान चाहिए, वहां पे दस लोगों की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि अब उनको रिप्लेस किया है एक मशीन ने, तो वो उसको हम बोलते हैं टेक्नोलॉजिकल unemployment, जो टेक्नोलॉजी के एडवांसमेंट की वजह से आएगी। कैजुअल unemployment, वो कैजुअल लेबर्स होते हैं जो कॉन्ट्रैक्ट पे काम करते हैं, शॉर्ट टर्म कॉन्ट्रैक्ट के मकान बनाओ, ये मकान एक साल में बनना चाहिए, या ये मकान या कोई एक शॉप आपकी फाइव मंथ्स में कंप्लीट होनी चाहिए, तब तक का कॉन्ट्रैक्ट है उन लेबर्स के साथ, उसके बाद वो उनकी unemployment हो जाएगी फिर से, जब तक उनको नया काम नहीं मिलेगा, तो इसको हम बोलते हैं कैजुअल unemployment. तो ये सारे इसके ये हैं टाइप्स है, कि खत्म हो गए। हाँ, क्रॉनिक unemployment ये हुआ जब unemployment काफ़ी ज़्यादा टाइम तक कंट्री में रहेगी और इसका कोई सोल्यूशन नहीं आ रहा होगा, तो हम किस में आ जाते हैं, हमारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है वो बहुत कम हो जाती है एंड हम आ, किस में आ जाते हैं, क्रॉनिक unemployment फेज में। तो ये सारे जो कॉजेज हैं मैंने आपको एक्सप्लेन किए अच्छे से, तो ये आपको समझ में आ गए होने चाहिए सारे। अब अगर एग्जाम में कोई सिनेरियो आपको दिया होगा कि ये किस टाइप की unemployment है, you should be able to answer this अगर आपने वीडियो ध्यान से सुना है।
अब measurement of employment in India, तो जो एम्प्लॉयमेंट है वो कैसे हम मेजर करते हैं, वो तीन तरीकों से मेजर होती है और ये डेवलप कौन करता है आपका नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन। पहला होता है यूजुअल स्टेटस अनएम्प्लॉयमेंट, ये आपको लोअर एस्टिमेट देगा अनएम्प्लॉयमेंट का क्योंकि ये बड़े टाइम पीरियड के लिए हम देखते हैं। तो इसमें वो लोग आते हैं जो अनएम्प्लॉयड होते हैं for major part of a year, major part of a year, that means इसमें रेफरेंस पीरियड क्या है, एक साल, एक साल का हम इसमें देखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं वीकली स्टेटस अनएम्प्लॉयमेंट। तो इसमें क्या होगी unemployment with respect to one week, तो इसमें एक वीक का देखा जाएगा। A person is said to be em-, employed for the week even if she or he is employed only for a day during that week. मतलब अगर आप एक वीक देख रहे हो फर्स्ट वन टू सेवन डेज, उसमें से अगर एक भी दिन आप काम करते हो दैट मीन्स उस वीक के लिए आप एम्प्लॉयड काउंट हो जाओगे, ठीक है। और अगर उस एक वीक में एक भी दिन ऐसा नहीं गया जहां पे एटलीस्ट आपने एक घंटा भी काम ना किया हो तो आप अनएम्प्लॉयड ही कंसिडर होगे। फॉर एग्जाम्पल वन से लेकर सेवन डेज है, किसी एक डे आपने दो घंटे काम किया, दैट मीन्स आप उस वीक के लिए जो है वो एम्प्लॉयड काउंट हो गए। लेकिन अगर आपने एक आवर भी काम नहीं किया, मतलब फाइव मिनट्स वर्क किया या थर्टी मिनट्स किया या बिल्कुल ही काम नहीं किया, तो उस वीक के लिए आप अनएम्प्लॉयड कंसिडर हो गए। And third one is जो डेली, इसमें जो रेफरेंस पीरियड है वो कितना होता है, एक दिन का होता है, एक दिन हर डेली बेसिस पे कैलकुलेट होता है। If a person did not find work on a day और some days during the survey week, उस मतलब जिस जिस दिन वो नहीं होगा, he is regarded as an unemployed, ठीक है। नॉर्मली अगर कोई भी इंसान चार घंटे के लिए और मोर ड्यूरिंग अ डे काम करता है तो वो होल डे के लिए एम्प्लॉय कंसिडर किया जाता है, ठीक है। तो ये सबसे ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिव मेजर है अनएम्प्लॉयमेंट का। अगर आपको बिल्कुल डीपली और कॉम्प्रिहेंसिवली पूरी तरीके से किसी की अनएम्प्लॉयमेंट देखनी है तो आप करंट डेली स्टेटस में देखोगे कि डेली बेसिस पे उसका क्या रहा। तो डेली बेसिस पे हम देखते हैं कि अगर एक भी दिन कोई ऐसा नहीं गया तो वो जिस दिन उसने काम किया हो एटलीस्ट चार घंटा, तो वो आपका अनएम्प्लॉयड है, ठीक है। वीक में हम देखते हैं वीक में अगर एक भी दिन उसने काम किया, एटलीस्ट एक घंटा तो किया, तो उसका वीक कैलकुलेट होगा एज एम्प्लॉयड। एंड ईयर का हम यूजुअल स्टेटस देखते हैं, जो डेटा हम यहाँ पे मैं आपको आगे दिखाऊंगी तो वो आपका ही यूजुअल वाला डेटा होगा जो हम ईयरली बेसिस पे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। तो ये रिसेंट ट्रेंड्स देख लेते हैं। मोस्ट रिसेंट आपका पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे जो है, ये सर्वे कंडक्ट करता है आपका मॉस्पी, ये याद रख लेना, ministry of statistics and programme implementation, ठीक है। तो ये जो सर्वे है इसने रिसेंटली क्या कहा कि चंडीगढ़ जो है इसमें लोएस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट देखने को मिली among the graduates at 5.6%, followed by Delhi at 5.7% 2022-23 period में, ठीक है। तो जो एनएसओ है उसने अभी रिसेंटली रिलीज की, अपना रिसेंटली सर्वे रिलीज किया, उसको हम बोलते हैं periodic labour force survey annual report. ये इसकी सिक्स्थ रिपोर्ट थी।
On the basis of जो सर्वे इसने कंडक्ट किया था। ये सर्वे कंडक्ट करता है NSO under the ministry of MoSPI, जो मैंने अभी कहा, मेजर करने के लिए employment and unemployment situation in India. NSO ने लॉन्च किया था आपका पीएलएफएस अप्रैल 2017 में, इसीलिए मैंने कहा जो अभी करंट रिपोर्ट इन्होंने रिलीज की है, करंट सर्वे, वो किस पे बेस्ड था, वो इनकी सिक्स रिपोर्ट पे बेस्ड था, ठीक है। तो पीएलएफएस एनुअल रिपोर्ट है रिलीज्ड इस सिक्स रिपोर्ट, उसमें क्या देखने को मिला कि जो unemployment रेट है इंडिया की वो डिक्रीज हो रही है अभी, मतलब unemployment कम हो रही है। एंड जो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट है, मैंने आपको पहले लेक्चर की फर्स्ट स्लाइड में ही क्या बोला, लेबर फोर्स क्या होता है आपका, जो केपेबल होते हैं काम करने के, जो उस, इसमें आते हैं, कैटेगरी में आते हैं कि वो काम कर सकते हैं, तो वो आपका लेबर फोर्स हुआ। तो जो उनकी पार्टिसिपेशन है वो बढ़ रही है। एंड जो वर्कर पॉपुलेशन रेशियो है, that means कितने लोग एम्प्लॉयड हैं आपके, वो बढ़ रहे हैं। तो आपको इन दोनों रेट रेट की ज़रूरत पड़ती है फाइनली आपका unemployment रेट कैलकुलेट करने के लिए, ठीक है। तो जो आपकी इसके अकॉर्डिंग unemployment रेट है वो डिक्रीज हो रही है। तो यहाँ पे इसकी डेफिनेशन लिखी हुई है आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए, आप देख सकते हो। सेकेंडली आप ये डेटा देखते हैं, ये जो डेटा है मैंने गवर्नमेंट वेबसाइट से लिया है, फिर से बोलती हूँ, तो ये ऑथेंटिक डेटा होगा, इसमें आप एक दो साल भी याद रखो तो चलेगा। तो ये है आपका रूरल, यहाँ तक, ये आपका अर्बन है और ये आपका एग्रीगेट है टोटल। तो 2021-2022 में आपकी जो मेल ये था unemployment रेट वो 4.4 थी, फीमेल unemployment रेट 3.3 थी। एंड आपकी जो एग्रीगेट मान लो वही परसेंट टोटल unemployment रेट कितनी थी, 4.1%, ठीक है। एंड 2022-2023 में क्या हुआ, 3.3 आ गई मेल की unemployment रेट, 2.9 आ गई फीमेल की unemployment, एंड एग्रीगेट कितना आ गया 3.2, ठीक है। ये आपका अर्बन का अलग दिया हुआ है, रूरल का अलग दिया हुआ है, चाहो तो आप याद रख सकते हो एटलीस्ट, लेकिन ये तो कम से कम आपको याद रखना ही है। अगर आप देखोगे तो ये क्या हो रहा है, आपको इसमें डिक्लाइन देखने को मिलेगा लास्ट सिक्स ईयर्स में। तो ये बताता है कि जो unemployment रेट है वो हमारी कम हो रही है एंड आपका जो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन है एंड वर्किंग पॉपुलेशन रेशियो है वो बढ़ रहा है। जे एंड के का देखते हैं, ये unemployment रेट ये कम हुई है थर्टीन परसेंट से टेन परसेंट पॉइंट सेवन पे आ गई है। और ये डेटा कब लिया था, जुलाई टू सितंबर 2023, that means ये जून जुलाई सितंबर 2023 में क्या है unemployment रेट 10.7%, और यही जुलाई सितंबर 2022 में क्या थी आपकी 13%। तो कितना रिड्यूस हुआ है 2.3%। तो यहाँ पे मेल का कितना है, फीमेल का कितना है, वो भी आप देख सकते हैं कितना ड्रॉप हुआ है। अगर याद रखना चाहो तो रख सकते हो, लेकिन ये तो एटलीस्ट ये वाला याद रख लेना जरूरी जो एग्रीगेट है।
अब क्या कॉजेज हैं ये अब जल्दी जल्दी देख लेते हैं आगे से। Causes of unemployment, caste system. Caste system की वजह से क्या होता है, कई जो लो कास्ट के लोग हैं उनको अपॉर्चुनिटी ही नहीं प्रोवाइड होती कि वो काम करें, या खुद भी वो हेजिटेंट होते हैं काम करने के लिए, क्योंकि उनको पता है जब मॉडर्न सेटिंग में हम काम करने जाएं किसी मॉडर्न कंपनी में, वहाँ पे हाई कास्ट लोग भी होंगे, एंड फिर उनको खुद वो डर होता है कि वो उतने ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं रहना चाहते, ठीक है। एंड हाई कास्ट जो होते हैं वहाँ से भी उनको कुछ नेगेटिव वाइब्स आती हैं, तो इस वजह से जो लो कास्ट है वो मिक्स नहीं होना चाहते। तो इस वजह से क्या होता है, काफ़ी जो प्रोडक्टिव फोर्स है हमारा, लेबर फोर्स प्रोडक्टिव, वो अनएम्प्लॉयड ही रह जाता है, ठीक है। इनएडुकेट इकोनॉमिक ग्रोथ काफ़ी रीजंस की वजह से हो, हो सकती है कि आपकी इकोनॉमी ही सही से ग्रो नहीं कर रही है, तो वो भी unemployment का रीजन होता है। इंक्रीज इन पॉपुलेशन, पॉपुलेशन आपकी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, उतने आपके रिसोर्सेज नहीं बढ़ रहे हैं और उस हिसाब की आपकी इकोनॉमी नहीं बढ़ रही है जितनी आपकी पॉपुलेशन बढ़ रही है, तो उस वजह से भी unemployment हो जाएगी। एग्रीकल्चर सीजनल ऑक्यूपेशन है, तो इस वजह से मैंने क्या कहा आपको, सीजनल unemployment भी इस वजह से हो जाती है। डिसगाइज unemployment भी आपके एग्रीकल्चर की वजह से है। Loss of small and cottage industries, जब आपकी इंडस्ट्रियलाइजेशन वगैरह हो गई, बड़ी बड़ी जब इंडस्ट्रीज सेटअप होना शुरू हो गई, तो आपकी जो स्मॉल स्केल स्मॉल लेवल पे इंडस्ट्रीज हैं उनको काफ़ी ज़्यादा इस चीज़ से नुकसान हो जाता है, ठीक है, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्शन हाई करते हैं, काफ़ी ऐसे जो है आपके लिए प्रॉफिट्स लेके आते हैं कि आप इन चीज़ों से, जो इनकी बनाई हुई चीज़ें हैं हाई इंडस्ट्रीज़ में बनती हैं, वो आप लेना ज़्यादा पसंद करते हो। और जो स्मॉल कॉटेज इंडस्ट्रीज़ हैं, घर से काम करते हैं, आपके हैंडलूम, हैंडीक्राफ्ट्स वगैरह, पॉटरी, वो सही से नहीं चलती है। Low rate of saving and investment, क्योंकि लोगों के पास, ये हमने स्टार्टिंग में विशियस साइकिल ऑफ poverty में पढ़ा था लास्ट लेक्चर में भी, कि लोगों के पास पैसा कम है तो वो सेव नहीं करेंगे, सेव नहीं करेंगे, कहीं इन्वेस्ट नहीं करेंगे। जब पैसे इन्वेस्ट नहीं करेंगे तो मार्केट में पैसा नहीं आएगा, जब मार्केट में पैसा नहीं आएगा तो आपकी इकोनॉमी ग्रो नहीं करेगी। आपकी इकोनॉमिक प्लानिंग सही से नहीं हो रही है तो ये आपकी स्ट्रक्चरल unemployment हुई। लेबर इमोबिलिटी, अगेन आपको आ, काम ढूंढने के लिए माइग्रेट करना पड़ेगा, तो माइग्रेशन आप नहीं कर पाते हो काफ़ी रीजंस की वजह से, उसमें कास्ट सिस्टम भी एक सब रीजन इसका आ सकता है। सेकेंडली सीजन एक रीजन आ सकता है इसका, ठीक है। अब देखो इंडिया में जो नॉर्थ का सीजन जो है वो साउथ से अलग होगा, नॉर्थ ईस्ट जो है वो वेस्ट से अलग होगा। हर जगह आपको हर किलोमीटर पे आपको कुछ वैरायटी देखने को मिलेगी, अलग कल्चर देखने को मिलेगा, अलग सीजन्स देखने को मिलेंगे। इन वजह से भी लोग अपनी जो घर है, अपना घर है, अपनी जगह नहीं छोड़ना चाहते। Job specialization and lack of essential skilling, तो बोथ एक्चुअली सेम ही चीज़ पॉइंट करते हैं कि आपको स्पेशलाइजेशन इतनी चाहिए, उसके लिए आपको स्किल्स उतने चाहिए, ठीक है। एंड हर कंपनी में अलग अलग डिपार्टमेंट है, एक डिपार्टमेंट के अंदर अलग सब डिपार्टमेंट्स हैं, इतनी स्पेशलाइजेशंस हैं, ठीक है। तो उसके लिए उनकी डिमांड्स भी अलग होती हैं, तो क्या उन डिमांड्स के अकॉर्डिंग आप उतने स्किलफुल हो कि नहीं, ठीक है। तो ये जो ह्यूमन रिसोर्स की प्रॉब्लम्स है वो इन दो चीज़ों से रिलेटेड है। तो इन सारी चीज़ों की वजह से क्या हो जाती है आपके कंट्री में unemployment. तो स्पेसिफिक रीजन है unemployment के इंडिया में।
अब ये स्कीम्स देखो, तो अगेन मैंने ये गवर्नमेंट वेबसाइट से लिए हुई हैं सारी स्कीम्स, तो ये आपके लिए मोस्ट ऑथेंटिक रहेंगी। आपको इसमें क्या करना है, स्कीम्स आप देखोगे एंड मिनिस्ट्री याद रखोगे एंड यहाँ पे कुछ एक की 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 पॉइंट निकालोगे हर स्कीम का, ठीक है। इसमें चाहे आप ईयर याद ना भी रखो किस ईयर में लाई थी, अगर उतना आप याद नहीं रख पाओगे, ठीक है, आपकी कैपेबिलिटी पे डिपेंड करता है, लेकिन एटलीस्ट आपको क्या पता होना चाहिए, आपको जो की पॉइंट हर स्कीम का पता होना चाहिए, उससे आप आराम से अपना क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे एंड आपको पता होना चाहिए किस मिनिस्ट्री के अंडर आया था। तो ये सारी जो स्कीम्स हैं ये employment generation schemes and programmes of government of India है, जो उन्होंने रिसेंटली लॉन्च करी हैं। तो आई डोंट थिंक ये आपको इसमें मुझे लाइन बाय लाइन बताने की ज़रूरत है, सिंपल इंग्लिश में लिखा हुआ है, कोई कंसेप्चुअल चीज़ नहीं है, फैक्चुअल डेटा है जो आपको याद करना है, ठीक है। तो ये सिक्सटीन स्कीम्स हैं जो आपको देखनी है। फाइन, देखो इसमें आप क्या करोगे स्कीम्स में, मैंने आपको पहले भी कहा, I know कि काफ़ी ज़्यादा एक्सटेंसिव हो जाएगा आपका यूनिट सिक्स कम्प्लीटली स्कीम्स वाला है। आप एटलीस्ट टारगेट बनाओ दिन में एट टू नाइन स्कीम्स याद करने का, कोई मुश्किल काम नहीं है। मिनिस्ट्री याद कर लो, ठीक है, एंड उसके ऑब्जेक्टिव्स याद करो, आपको ज़्यादा डिटेलिंग में नहीं जाना है, एटलीस्ट की पॉइंट जो है स्कीम का वो पता होना चाहिए। अगर आप रोज एट नाइन स्कीम्स याद करोगे तो विद इन अ मंथ आपको सारी स्कीम्स फिंगर टिप्स पे होंगी, ठीक है। तो उतना जब आपको कोई टॉपिक लगे ना ये ज़्यादा बड़ा है तो उसको ब्रेक करना चाहिए, एक दिन आधा कर लिया, एक दिन आधा कर लिया, एक दिन आधा कर लिया, क्योंकि टाइम विल पास एनीवे। ये एक दिन जो है आज का ही निकल जाएगा, आप कुछ करो या ना करो तो भी ये दिन खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इस टाइम को अपने लिए प्रोडक्टिव बनाना है। पांच schemes, at least five schemes a day you can do, ये कोई बड़ा टास्क नहीं है फाइव स्कीम्स करना। हार्डली आपको आधा घंटा लगेगा, हाफ एन आवर आपको लगेगा फाइव स्कीम्स याद करने में। फाइव स्कीम्स याद करो, महीने के एंड में फिर भी आपके पास डेढ़ सौ स्कीम्स होंगी, इतनी तो शायद हमने पढ़ी भी नहीं होंगी, उतनी शायद हमें पढ़नी भी नहीं होंगी, ठीक है। एक महीने के अंदर आप स्कीम्स में चैंपियन बन जाओगे। अब ये बात है क्यों मैं इस पे फोकस कर रही हूँ, क्योंकि आपका एक पूरा यूनिट है स्कीम बेस्ड। सेकेंडली जो आपके टॉपिक्स ऐसे दिए गए हैं उनमें गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स आपको पढ़ने हैं। अगर आप पुराने पेपर्स भी देखो तो ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, तो कोई चांस नहीं लेना, रिस्क नहीं लेना, क्योंकि बच्चे काफ़ी मेहनत कर रहे हैं, कॉम्पिटिशन काफ़ी हाई है। अब जे एंड के का एग्जाम है तो इनकी भी कुछ स्कीम्स देखनी होंगी। मिशन यूथ के अंडर गवर्नमेंट कुछ स्कीम्स लेके आई थी, जैसे मुमकिन, ये एक लाइवलीहुड जनरेशन स्कीम है, ऑब्वियसली सारी एम्प्लॉयमेंट स्कीम्स ही हैं आपकी। तो ये क्या करेगा, ये स्मॉल कमर्शियल व्हीकल्स सब्सिडी पे उनको प्रोवाइड करता है। तो ये किस चीज़ की मुमकिन किससे रिलेटेड होगी आपकी, ट्रांसपोर्ट सेक्टर से। तो ऐसे आप शॉर्ट की पॉइंट से बना सकते हो, ट्रांसपोर्ट सेक्टर से रिलेटेड है ये, कमर्शियल व्हीकल्स, छोटी छोटी गाड़ियां उनको सब्सिडाइज रेट पे दे सकते हैं, जो बाद में फ्रूट चला सकते हैं वो गाड़ियां और कुछ पैसे कमा सकते हैं, ठीक है। तो इसमें आपको इंसेंटिव कितना मिलेगा, तो मिशन यूथ जो है वो कंट्रीब्यूट करेगा टेन परसेंट ऑफ जितना ऑन रोड प्राइस होगा व्हीकल का, that should be amount your, that should be equal to your almost point eight lakh, ठीक है।
पॉइंट एट लाख और टेन परसेंट, इन दोनों में से जो भी कम अमाउंट होगा वो आपको स्कीम प्रोवाइड करेगी। एंड आपको इसमें पर बेनिफिशियरी मिलेगा ये, and an equal amount is also contributed by the vehicle manufacturers, और उतना ही अमाउंट आपको व्हीकल मैन्युफैक्चरर्स भी देंगे। तो सब्सिडाइज रेट पे आपको व्हीकल मिल जाएगी, उसके बाद आप अपना जो एम्प्लॉयमेंट है वहाँ से जनरेट कर सकते हो। स्परिंग एंटरप्रेन्योरशिप इनिशिएटिव, ये नाम में ही एंटरप्रेन्योरशिप है, दैट मीन्स ये क्या करेगा, ये आपके बिजनेस प्रमोशन के रिलेटेड होगा, ठीक है। तो इसका थीम क्या है, youth enterprise with innovation, you win. And ये जो स्कीम है ये लाई है young entrepreneurs of J and K के लिए, स्पेशली यंग वुमेन। तो सिर्फ यंग वुमेन के लिए लाई है नहीं, अगर एग्जाम में ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाए it is launch specifically for women, तो no, specially for women that means preference इसको वुमेन को जरूर इसमें मिलेगी, ठीक है। तो ब्रॉड एम क्या है, फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करना, एस्टैब्लिश करने के लिए अपना बिजनेस यूनिट। तो इसमें आपको याद रख सकते हो आप, फाइनेंशियल असिस्टेंस किसको मिलेगी, जो 18 to 40 years of age होंगे and minimum qualification twelfth standard और अबव। बस ये की पॉइंट्स हैं, यही आपको जो हमने 16 स्कीम्स मैंने आपको पीछे दिखाई वो भी आपको ऐसे ही की पॉइंट्स में रखनी है याद कि क्या ऑब्जेक्टिव है एंड कोई अगर खास एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा वो क्या है, ठीक है। तेजस्वनी जो है ये स्पेसिफिकली यंग वुमेन के लिए लेके आए थे, ये भी एंटरप्रेन्योरशिप बेस्ड स्कीम है। Entrepreneurship that means employment business generate करने के लिए, ठीक है। तो कितना फाइनेंशियल असिस्टेंस देगा, अप टू 5 लाख, और किसको देगा, एज 18 टू 35, जिनकी क्वालिफिकेशन 10th स्टैंडर्ड और अबव हो। बस ये चार पॉइंट्स उतने डिफिकल्ट तो नहीं है याद रखने के लिए, ऐसे आपको हर स्कीम में याद रखने हैं। साहित्य प्रोग्राम ये देगा financial assistance for youth in distress, और कितना देगा, ऑफ 2 लाख, ठीक है, can be provided under this scheme to youth in distress. अब इसमें एज ग्रुप क्या आएगी आपकी, 18 टू 40 ईयर्स। अब इसमें डिस्ट्रेस कौन से लोग हैं वो कैटेगरीज देखना इंपॉर्टेंट है। वो लोग जिनका कोई रिलेटिव गुजर गया हो किसी इंसर्जेंसी रिलेटेड एक्शन में, क्रॉस बॉर्डर शेलिंग में या माइन ब्लास्ट इंसिडेंट में जे एंड के में, इन तीन चीज़ों में अगर ऐसा कुछ हुआ है, किसी का कोई रिलेटिव की डेथ हो गई है या कुछ ऐसे इंसिडेंट्स हो गए हैं जिसकी वजह से वो काम नहीं कर पा रहा है, ऐसे लोगों को बोला जाता है यूथ इन डिस्ट्रेस। और उनके लिए कौन सा प्रोग्राम है, साहित्य प्रोग्राम। तो एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन बन सकता है ना कि साहित्य प्रोग्राम जो है किसके लिए लेके आए थे, यंग वुमेन के लिए, ओल्ड डिसेबल्ड लोगों के लिए या पेंशनर्स के लिए और यूथ इन डिस्ट्रेस के लिए। आराम से क्वेश्चन बन सकता है। यूथ इनोवेटर्स, इनोवेटर्स प्रोग्राम, तो ये भी आपके क-, कुछ इनोवेशन से रिलेटेड है। वो इनोवेशन किस फील्ड में, education, entrepreneurship, art, research and cross sectoral partnerships, ठीक है। तो इन सारे फील्ड्स में ये इनोवेशन से रिलेटेड ये प्रोग्राम है और इसके क्या एक्टिविटीज ली जाएंगी इस प्रोग्राम के अंडर, सपोर्ट करना इनोवेटिव एंटरप्रेन्योरशिप को, कोई इनोवेटिव बिजनेस आइडिया को, इनोवेटिव एंटरप्रेन्योरशिप आइडिया कॉन्टेस्ट भी होंगे। प्रमोशन ऑफ यंग या सोशल आपके या एजुकेशन इनोवेटर्स, उनको प्रमोट करना, या innovative initiatives in conservation and management of resources, ठीक है, या इस फील्ड में जो भी इनिशिएटिव लेगा वो भी इसमें फॉल करेंगे। तो ये क्या एक्टिविटीज इसमें ली जाएंगी वो चार आपको याद रखनी है, ठीक है, एंड इसमें कौन कौन सा सब्जेक्ट इन्वॉल्व है वो। फिर राइज टुगेदर, अगेन ये नाम भी स्कीम का याद रखना इजी है कि राइज टुगेदर क्या हो सकता है। तो बेसिकली ये भी आपके एंटरप्रेन्योरशिप से रिलेटेड है एंड ये कम्युनिटी बेस्ड है। इसमें मतलब बहुत लोग ग्रुप्स इन्वॉल्व होंगे, सिर्फ इंडिविजुअल पर बेनिफिशियरी हिसाब नहीं होगा। स्कीम में क्या होगा, आपके यूथ ग्रुप्स बनेंगे जिनको फाइनेंशियल असिस्टेंस दी जाएगी। वो कितनी फाइनेंशियल असिस्टेंस होगी, एटलीस्ट 2.5 लाख और 10% जो भी उनके प्रोजेक्ट का कॉस्ट होगा, 10% ऑफ प्रोजेक्ट कॉस्ट, और वो कब कहाँ तक एक्सटेंड कर सकते हैं, वो 20 लाख तक, ठीक है। Financial assistance to the extent of 20 lakh, 20 lakh की सब्सिडी या मिनिमम उनको 2.5 लाख या 10% ऑफ द प्रोजेक्ट कॉस्ट दिया जाएगा, मिनिमम टू मैक्सिमम, ठीक है। और उनको बैंक भी लोन प्रोवाइड करेगी 70% ऑफ द प्रोजेक्ट कॉस्ट जो है to the extent of 17.50 lakh. उनको कहाँ से मिलेंगे 17.50 लाख, एटलीस्ट जितना अगर 70% उसमें कवर हो जाएगा वो कौन उनको देगी, बैंक लोन उनको वहां से मिलेगा, ठीक है। एंड जो बैलेंस होगा उनके प्रोजेक्ट का, it should not be less than 20% of the project cost, not less than 20% of the project cost, ठीक है। तो 20% से कम जो उनका बैलेंस बच जाएगा वो उनको खुद से उसमें क्या करना होगा, सेल्फ फाइनेंस और सेल्फ अरेंज। तो ये कुछ नंबर्स आपको इस स्कीम में याद रखने होंगे। राइज टुगेदर, टुगेदर मीन्स इकट्ठे, तो एक यूथ ग्रुप बनेगा, ठीक है। तो इसको कम्युनिटी बेस्ड एंटरप्रेन्योरशिप बोलते हैं। तो एग्जाम में अगर ये आपको सीधे डेटा पूछा जाए तो वो फैक्चुअल है, या आपको पूछा जाएगा राइज टुगेदर जो है ये वुमेन के लिए, वुमेन एम्पावरमेंट के लिए लाया है, तो जिसने नहीं पढ़ा होगा राइज टुगेदर नाम से आपको लग सकता है ना कि हाँ वुमेन एम्पावरमेंट रिलेटेड स्कीम होगी, या यूथ ग्रुप्स की होगी, फीमेल ग्रुप की होगी, सेल्फ हेल्प वर्कर्स की होगी, तो ऐसे करके आपके ऑप्शन इससे बन सकते हैं। तो नेक्स्ट वन इज योग्यता से रोज, रोजगार। इसमें क्या होगा, steps are being taken to fully support young and young men and women in building bright future for themselves. तो योग्यता से रोजगार जो है ये मेन के लिए भी है एंड वुमेन के लिए भी है, पहला पॉइंट, ठीक है। तो ये क्या करता है, उनको एक्सपर्टीज, जो भी उनको असिस्टेंस चाहिए और टेक्निकल एक्सपर्टीज जो उनको ज़रूरत होगी, टेक्निकलिटी, टेक्निकल काम, किन बिजनेस यूनिट्स में, manufacturing, service, retail, transport sector, handicraft, agri allied और एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड सेक्टर्स। तो ये सारे सेक्टर्स आपको याद रखने हैं। इन सारे सेक्टर्स में कोई भी अगर असिस्टेंस या कोई टेक्निकल एक्सपर्टीज, टेक्निकल हेल्प की जरूरत है वो उनको गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी। अंडर योग्यता से रोज, रोजगार ड्राइव एम्फेसिस किस पे होगा कि मेरिट बेस्ड सिलेक्शन हो, जिन भी बेनिफिशरीज को आप सिलेक्ट करोगे वो किसी मेरिट पे करोगे in a transparent, equitable and fair manner.
आगे देखते हैं, ये आपकी मिशन यूथ के अंडर आती थी जो हमने अभी तक देखी। ये आपकी बेरोजगार से स्वरोजगार स्कीम 2024 ये लॉन्च की गई है in order to give employment opportunity citizen को देखने, सिटीजन ऑफ जे के को देने के लिए and make them self dependent. तो अभी तक जो हमने यूजुअली पढ़ी वो आपकी बिजनेस एंटरप्रेन्योर रिलेटेड थी, ठीक है। तो ये जो है ये आपको क्या करती है, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करती है। ये है part of 10 point campaign launch by government. Through this campaign at least, अब इसका क्या है मेन फंडा, 5 पीपल इन एवरी पंचायत जो है विल बी आइडेंटिफाइड और उनको जॉब दी जाएगी, ठीक है। 5 पीपल इन एवरी पंचायत, वो आपको याद रखना है, यहाँ से आपका क्वेश्चन बन सकता है। एटलीस्ट 2 लाख लोग जो हैं will be benefited from this scheme, ठीक है। बेरोजगार से स्वरोजगार स्कीम 2024। बस यहाँ आपका टॉपिक खत्म होता है। लास्ट में क्वेश्चन देखते हैं, डिस्गाइज्ड unemployment जनरली मीन्स। तो डिस्गाइज्ड unemployment जो हमने पढ़ा वो क्या होता है, large number of people remain unemployed, नहीं, उसमें तो एक्स्ट्रा एम्प्लॉयमेंट मिल रही होती है जिनको जरूरत नहीं भी होती है, जिनका कोई काम नहीं भी होता है। Alternative employment is not available, मैंने आपको ये बताया कहीं पे नहीं। Productivity of the workers is low, चलो फिलहाल इसको क्वेश्चन मार्क दे देते हैं। Marginal productivity of the labour is zero, ठीक है, जो एटलीस्ट प्रोडक्टिविटी होनी चाहिए आपके लेबर सबकी वो जीरो है, ठीक है। क्यों? क्योंकि जहां पे 10 लोग काम कर रहे हैं वहां पे 5 की ही जरूरत है। तो इसका आंसर क्या होगा, सी। तो ये यहाँ खत्म होता है हमारा unemployment. इससे रिलेटेड कोई भी अगर फैक्ट डेटा एक्स्ट्रा आता है आपके एग्जाम तक, जब तक आपका पेपर सेट होने के चांसेस हैं, तो वो मैं आपको फिर अपडेट करती रहूंगी। तो till the time I upload next video, bye, take care, have a great day.